हेलो गाइस, आज हम लोग देख रहे हैं भारत के परिवहन संबंधित प्रमुख एमसीक्यू। तो जो परिवहन है भारत में बहुत महत्वपूर्ण स्थान रखता है, क्योंकि विश्व में लगभग भारत का स्थान दूसरा है परिवहन के क्षेत्र में, और भारत में बहुत बड़े-बड़े highway भी बने हुए हैं। तो टॉपिक पे आते हैं। पहला क्वेश्चन कहता है विश्व में विशालतम सड़क प्रणालियों में भारत का स्थान कौन सा है? तो भारत का स्थान दूसरा है, समझ लीजिए। पहला यूएसए का है, दूसरे स्थान पर भारत आता है। किस राज्य में राष्ट्रीय राजमार्गों का सबसे बड़ा तंत्र है? तो कहाँ पर है? यूपी में है। भारत में प्रथम रेलवे लाइन किसके शासनकाल में बिछाई गई? तो लॉर्ड डलहौजी शासनकाल में बिछाई गई। भारतीय रेलवे की सर्वप्रथम रेलगाड़ी गवर्नर जनरल लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में बोरी बंदर मुंबई छत्रपति शिवाजी टर्मिनल से थाने के बीच चली गई, चलाई गई थी। तो ये कब चलाई गई थी? 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन को। भारत का सबसे बड़ा लंबा, सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म कौन सा है? गोरखपुर है, और ये विश्व का भी आता है। कोंकण रेलवे जोड़ती है, जो कोंकण रेलवे वो किसे किसे जोड़ती है? ये जोड़ती है रोहा और मंगलुरु को। काराकोरम राजमार्ग किन्हें जोड़ता है? तो काराकोरम पाकिस्तान और अफगानिस्तान को जोड़ता है। किस शासक को ग्रांड ट्रंक रोड निर्माण का श्रेय दिया जाता है? तो ग्रांड ट्रंक रोड जो है ये शेर शाह सूरी, शेर शाह सूरी को श्रेय दिया जाता है। विश्व में भारतीय रेलवे नेटवर्क की स्थिति कौन सी है? तो दूसरे नंबर पर है। शेर शाह द्वारा निर्मित ग्रैंड ट्रंक रोड, इसे हम जीटी रोड भी बोलते हैं, एन एच वन और एन एच टू को मिलाने से हमारा ग्रैंड ट्रंक रोड बनता है। शेर शाह द्वारा निर्मित ग्रैंड ट्रंक रोड पंजाब को किससे जोड़ता है? तो पश्चिम बंगाल से जोड़ता है। कहता है उत्तर दक्षिण तथा पूर्व पश्चिम गलियारे मिलते हैं। उत्तर दक्षिण यानी कि उत्तर से दक्षिण और पश्चिम से पूर्व जो गलियारे होते हैं वो कहाँ मिलते हैं? ये मिलते हैं झांसी में। ठीक। भारतीय रेल के कितने क्षेत्र में विभाजित यानी कितने जोन हैं? सत्रह जोन है। दक्षिण पश्चिमी रेलवे का मुख्यालय कहाँ पर है? हुबली में है। जितने भी रेलवे के मुख्यालय हैं वो सभी इंपॉर्टेंट हैं। आगे कहता है मध्य पूर्व, पूर्व मध्य रेलवे का मुख्यालय कहाँ पर है? तो हाजीपुर में है। भारत में प्रथम विद्युत ट्रेन कब चली? ये उन्नीस सौ पच्चीस में चली थी। भारत की प्रथम विद्युत संचालित रेलगाड़ी कौन सी थी? डक्कन क्वीन थी। भारत के किन नगरों में दो रेलवे जोन का मुख्यालय है? तो मुंबई और कोलकाता में है। इंडियन एयरलाइंस का मुख्यालय कहाँ पर है? दिल्ली में है। एयर इंडिया मुख्यालय कहाँ पर है? ये आपका मुंबई में है। नेताजी सुभाष चंद्र बोस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ पर है? कोलकाता में। जबकि सुभाष चंद्र बोस कहाँ के थे? उड़ीसा के कर, उड़ीसा के थे, ठीक है, कटक के। भारत में कितने बंदरगाह हैं? तो तेरह प्रमुख बंदरगाह हैं। भारत की तटरेखा पर अच्छे पोतासराय की कमी क्यों है? क्योंकि यहाँ पर तटरेखा प्राय सीधी और सपाट है, इसलिए क्या है कि अच्छे पोतासराय नहीं है, क्योंकि जो तट है वो काफ़ी गहरा होना चाहिए, तभी अच्छे जो पोर्ट है वो बन सकते हैं।
किस बंदरगाह को भारत का प्रवेश द्वार कहा जाता है? तो मुंबई को भारत का प्रवेश द्वार कहा जाता है। भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह कौन सा है? तो मुंबई बंदरगाह सबसे बड़ा है। और इसके इसी को इसी की सहायता कम करने के लिए हमने एक नया बंदरगाह बनाया जिसे हम बोलते हैं जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह या न्हावा शेवा बंदरगाह, ठीक है। तो वर्तमान में ये सबसे बड़ा है, लेकिन है इसी का एक्सटेंशन, इसी का पार्ट है। तो अगर ऑप्शन में न्हावा शेवा दिया गया तो वो लगाइएगा, अगर नहीं दिया गया तो मुंबई बिल्कुल सही होगा। कहता है पारादीप बंदरगाह किस राज्य में है? तो पारादीप बंदरगाह उड़ीसा राज्य में है। भारत का सबसे गहरा तथा स्थलबद्ध सुरक्षित बंदरगाह कौन सा है? तो ये है विशाखापट्टनम, आंध्र प्रदेश का विशाखापट्टनम। भारत का कृत्रिम बंदरगाह कौन सा है? तो चेन्नई बंदरगाह भारत का कृत्रिम बंदरगाह है। विगत पाँच वर्ष पचास वर्षों से भारतीय रेलवे के पथ की लंबाई लगभग कितने प्रतिशत वृद्धि हुई है? ये क्वेश्चन नहीं पूछता है, ठीक है, ऐसे क्वेश्चन नहीं आते हैं। कहता है भारत किस राज्य में राज्य में प्रदेश राजमार्ग सबसे लंबाई? तो महाराष्ट्र में है सबसे ज़्यादा लंबाई। यहाँ देखो राज्य राजमार्ग की बात कर रहा है, ठीक है, वो उत्तर प्रदेश में राष्ट्रीय राजमार्ग थे। कहता है निम्नलिखित नगर युग में कौन सा एक हाल ही में छः पथ एक्सप्रेस मार्ग का संबंध किया गया है? तो मुंबई से पुणे की तरफ किया गया है, six way, four line six line है ये। आगे कहता है भारत की पहली रेलवे लाइन किन स्थानों के बीच चली थी? तो मुंबई से थाने के मध्य चली थी अठारह सौ तिरपन में। कहता है देश में माल परिवहन के लिए कौन सबसे बड़े माध्यम के रूप में प्रयुक्त होता है? तो रेलवे होता है। पहिए और एक्सेल बनाने वाली रेलवे यूनिट कहाँ स्थित है? तो बंगलौर में स्थित है। प्रथम संपर्क क्रांति ट्रेन कहाँ से चली थी? तो दिल्ली से बंगलौर के मध्य चली थी। ये क्वेश्चन काफ़ी पुराना, ये नहीं आएगा। कौन सा संगठन भारत के विभिन्न रेलगाड़ियों में प्रवस्था प्रथा में इंटरनेट तथा टेलीफोन सुविधाएं प्रबंधित कराने में संबंधित है? तो रेल टेल निगम है। रेल टेल की आपने स्टेशन पर नेट भी देखा होगा और रेल नीर की पानी भी आ, पानी भी आता था, ठीक है। तो ये संस्था है इनकी। पूर्व रेलवे के बंटवारे के पश्चात हाजीपुर के आंचलिक कार्यालय का नाम क्या हुआ है? तो मध्य पूर्व रेलवे नाम कर दिया गया था। अब तक काम में आने वाला विश्व का सबसे पुराना भाप इंजन कौन सा है? तो फेरी क्यून है, जो वर्तमान में संचालित है। भारत में वायु परिवहन का विकास कब हुआ था? तो उन्नीस सौ ग्यारह में हुआ था। कौन सा बंदरगाह समुद्रिक व्यापार का पूर्व द्वार कहलाता है? तो कौन सा? कोलकाता से हल्दिया तक का। नोवा शोवा बंदरगाह परियोजना कहाँ स्थित है? तो मुंबई में है। भारत के पारादीप एवं कांडला पत्तन क्रमशः किस स्थान पर है? तो पारादीप पड़ता है आपका पूर्वी तट पर और कांडला कहाँ पड़ता है? पश्चिमी तट पर। पारादीप उड़ीसा में और कांडला गुजरात में पड़ता है। भारत के पूर्वी तट में सर्वश्रेष्ठ प्राकृतिक बंदरगाह कौन सा है? तो विशाखापट्टनम है। मर्मा गोवा बंदर बंदरगाह कहाँ पर है? गोवा में है, जो मांडवी नदी किनारे स्थित है। स्वतंत्रता के बाद विकसित किया गया पहला पत्तन कौन सा था? तो कांडला था। राजीव गांधी उड्डयन संस्थान किस राज्य में स्थित है? तो ये महाराष्ट्र में है। देश का सबसे लंबा आंतरिक जलमार्ग कहाँ से कहाँ तक है? तो इलाहाबाद से हल्दिया तक, ये जलमार्ग है, ठीक है।
कहता है भारत का चालीस परसेंट सड़क परिवहन होता है किससे? राष्ट्रीय राजमार्ग से होता है। रेलवे का जोन मुख्यालय हाजीपुर स्थित है, कहाँ पर? बिहार में स्थित है हाजीपुर। रेल मंत्रालय ने विलेज ऑन व्हीकल नामक परियोजना शुरू करने की घोषणा किस वर्ष की थी? ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट नहीं है। सेतु समुद्रम परियोजना जिन्हें जोड़ती है, सेतु समुद्रम परियोजना जो है ये मन्नारी खाड़ी और पाक जल संधि को जोड़ती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये सेतु समुद्रम। आगे कहता है भारत के बंदरगाहों में कौन सा एक खुला बंदरगाह है? तो मुंबई है। भारत के अंतःस्थलीय जलमार्ग के लिए प्रयोग की जाने वाली नदी कौन सी है? सबसे महत्वपूर्ण नदी गंगा ही है वर्तमान में, ठीक है। तो यहाँ पर हमने परिवहन संचार भी देखा, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट टॉपिक होगा या हमारा नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट होगा। Thank you.